In progress.
ठीक है, हम दो मिनट चालू करते हैं ना। ओके देखो। बेसिकली आज हमें क्या क्या पढ़ना है, ध्यान से देखो। एक आपको पढ़ना है इक्वेशंस ऑफ़ मोशन के न्यूमेरिकल करेंगे आप, और एक टू डी मोशन मतलब टू डायमेंशनल मोशन कैसे होता है और उसके न्यूमेरिकल कैसे आते हैं, देखो। ठीक है तो पहले अपन इक्वेशन ऑफ़ मोशन के न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं, देखो। जैसे मान लो कि तुम्हारे एग्ज़ाम में क्वेश्चन आता है सॉल्व तो क्वेश्चन से पहले मैं तुम्हें सारे फॉर्मूले रिवाइज करा देता हूँ, देखो। एक होता है v equal to U plus A T एक होता है s equal to U T plus half A T square एक होता है v square equal to U square plus two S और एक होता है डिस्टेंस ट्रेवल एन सेकंड उसका फॉर्मूला होता है u plus A by two two N minus one ये चारों फॉर्मूले तुम्हें पता है, लेकिन ये चारों फॉर्मूले आप तभी यूज़ कर सकते हो जब आपका एक्सेलरेशन क्या है कांस्टेंट है। ये वाले फॉर्मूले आप कब यूज़ कर सकते हो? जब एक्सेलरेशन क्या है कांस्टेंट है। अगर आपका एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं है तो आप ये वाले फॉर्मूले यूज़ नहीं कर सकते, है ना? एक आपको ये वाले फॉर्मूला भी याद रखना है। V equal to D X by D T A equal to D V by D T और ए का एक और फॉर्मूला मैंने तुम्हें क्या पढ़ाया था? V D V by D X याद है? ये इतना फॉर्मूला भी मैंने तुम्हें पढ़ाए थे। V equal to D X by D T A equal to D V by D T A equal to V D V by D X तो एक ये सारे फॉर्मूले भी मैंने तुम्हें पढ़ाए थे, याद है तुम सबको? ये सब फॉर्मूले मैं तुम्हें पढ़ा चुका हूँ। किसी को इन सब में कोई डाउट तो नहीं है? देखो है क्या कि अब तुम लोगों को आदी होना है एमसीक्यू जैसे क्वेश्चंस के। अब आप लोगों को आदी हो जाना है है ना? तो एमसीक्यू क्वेश्चन में क्या होता है कि फॉर्मूला कैसे आया, वो इतना मैटर नहीं रखता है, लेकिन तो भी अपने को पता होना चाहिए कि ये सब आते कहाँ से। तो ये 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 और ये ये ये। अब मैं देखो तुम्हें इन सबको यूज़ करना सिखाता हूँ। तो इन सबको यूज़ कैसे करते हैं? जैसे मान लो कि तुम्हारे स्कूल में क्वेश्चन आता है कि ये कोई बंदा है।
ये जा रहा है टेन मीटर पर सेकेंड से। किससे जा रहा है? टेन मीटर पर सेकेंड से। मान लो ये है ए और मान लो कि यहाँ पे बी खड़ा है, जो ए से कितनी दूरी पे? सौ मीटर की दूरी पे। कितनी दूरी पे? सौ मीटर की दूरी पे। तो मान लो एग्ज़ाम में क्वेश्चन आता है if B wants to catch A मान लो बी को ए को पकड़ना है if B wants to catch A ये जो बी वाला बंदा है ना, पीछे वाला प्राणी, इसको ए को पकड़ना है इन टेन सेकेंड्स कितने सेकेंड में? टेन सेकेंड्स में। फाइंड एक्सेलरेशन ऑफ़ बी तो आपको बताना है कि बी का एक्सेलरेशन कितना होना चाहिए। Assuming B is at rest initially और आपको एज्यूम करना है कि शुरुआत में आपका बी किस पे है? आपका बी रेस्ट पे है। आपको क्या एज्यूम करना है कि जो बी है, वो किस पे है? रेस्ट पे है। सब एक, सबको क्वेश्चन समझ में आया कि किसी को क्वेश्चन समझने में दिक्कत हो रही देखो, यहाँ पे आपका ए वाला बंदा है, वो जा रहा है टेन मीटर पर सेकेंड से। ए से सौ मीटर की दूरी पे बी है और बी अभी रेस्ट पे है, देखो। If B wants to catch A in ten seconds तो बी को ए को पकड़ना है दस सेकेंड के अंदर। तो आपको बताना है कि बी का क्या एक्सेलरेशन होना चाहिए। एज्यूमिंग आपका जो बी है, वो शुरू में रेस्ट पे है। तो पहले तुम एक काम करो, तुम मुझे बताओ कि आपका जो ए वाला बंदा है, वो दस सेकंड में कितना चलेगा? देखो, पहले अपन ए का मोशन चेक करते हैं। तो कितना चलेगा उसका फॉर्मूला क्या होता है? U T plus half A T square होता है। तो देखो, ये जो ए वाला बंदा है, इसकी वेलोसिटी कितनी है? टेन तो यू की जगह टेन आ जाएगा। कितना टाइम दस सेकंड तो अपन चेक करते हैं कि दस सेकंड में कितना आगे आ जाता है। मान लो यहाँ तक आ गया। प्लस हाफ़ अपने को ए का कोई एक्सेलरेशन तो नहीं रखा है तो उसका ज़ीरो हो जाएगा तो ज़ीरो इंटू टी का स्क्वायर तो आपका ये कितना आ गया? टेन टेन जा हंड्रेड मीटर तो आपका ए कितना आगे आ जाएगा? सौ मीटर और यहाँ पे आगे आ जाएगा। इतने तो किसी को डाउट नहीं है कि अगले दस सेकंड में ए यहाँ से यहाँ पहुँच जाएगा। इसमें तो कोई डाउट नहीं किसी को कि इसमें कोई डाउट है। इसमें कोई डाउट है किसी को? तो पूछ लो। तो बी पीछे है ए से। कितना पीछे है? सौ मीटर। ए जा रहा है दस मीटर पर सेकेंड से। तो आपको बताना है कि बी का क्या एक्सेलरेशन हो कि दस सेकंड के अंदर बी ए को पकड़ ले। तो मैंने पहले क्या किया? मैंने चेक किया कि ए दस सेकंड में यहाँ तक पहुँच जाएगा। तो अब आप मुझे बताओ, सब सोच के बताओ, अगर बी को ए को पकड़ना है तो बी को दस सेकंड में कितना चलना पड़ेगा? यहाँ तक चलना पड़ेगा। तो बी के लिए इक्वेशन लिखते हैं अपन। S is equal to U T plus half A T square. तो उन्हीं दस सेकंड में बी को कितना चलना पड़ेगा? सौ प्लस सौ, दो सौ। क्योंकि दस सेकंड के बाद ए तो यहाँ पहुँच जाएगा। तो बी को अगर ए को पकड़ना है तो बी को यहाँ से आना पड़ेगा कि नहीं आना पड़ेगा? तो बी को कितना चलना पड़ेगा? दो सौ। यू यू मतलब इनिशियल वेलोसिटी। तो बी तो शुरू में रेस्ट पे था तो ज़ीरो इंटू टी तो ज़ीरो हो जाएगा। प्लस हाफ़ ए अपने को निकालना है, टाइम कितना है? दस सेकंड, तो टेन इंटू टेन, दोनों ज़ीरो से दोनों ज़ीरो गए तो आपका ए कितना आया? टू को उधर भेजो, four metre per second square. ये आ गया इसका आंसर। आया तुम सबको समझ में कि नहीं समझ में आया कि ऐसे क्वेश्चन एग्ज़ाम में कैसे किए जाते हैं? कोई डाउट है इसमें तो पूछो यार। कोई डाउट है कि ऐसे क्वेश्चन एग्ज़ाम में कैसे किए जाते हैं कि डाउट नहीं है कि तुम्हें समझ में आ गया?
सर एक बार ये सेकंड वाले का फिर से समझाना ए ए वाले बी वाले का।
बी वाले ए वाले का समझ में आया?
हाँ सर आ गया।
देख ए वाला जो बंदा है और ये बी है, देख लक्ष्य, देख ए और बी के बीच में पहले से कितनी दूरी है? सौ मीटर है, ठीक है। अब क्वेश्चन में दे रखा है कि बी को दस सेकंड के अंदर ए को पकड़ना है, लेकिन ए तो आगे जा रहा था, तो पहले मैंने क्या निकाला कि ए दस सेकंड में कितना आगे आ जाएगा, ए यहाँ तक पहुँच जाएगा। तो तू मुझे बता लक्ष्य कि बी को दस सेकंड में कितना चलना पड़ेगा, दो सौ चलना पड़ेगा कि नहीं चलना पड़ेगा?
हाँ सर।
तो बस देख बी के लिए मैंने एस की जगह 200 पुट किया। देख क्वेश्चन में खुद लिखा हुआ है कि B is at rest initially, शुरुआत में बी रेस्ट पे है, तो देख मैंने यू को ले लिया जीरो, ठीक है। ए अपने को निकालना है और टाइम दस सेकंड है बी के पास, तो बस यहाँ से ए आ गया अपने पास कि नहीं आया? डाउट है कि क्लियर हो गया?
हाँ सर आ गया।
साहिल बेटा कोई डाउट है? लारा कोई डाउट है? हिया कोई डाउट है तो पूछो। श्रेय भाई कोई डाउट है? भावेन, अर्चना, यशी तो पूछो यार, वरना ये क्वेश्चन बहुत भारी होते हैं यार। डाउट है तो पूछ लो। ओके तुम्हें नहीं पूछना है तो ठीक है, तुम्हारे ऊपर है, तो मैं आगे बढ़ रहा हूँ। अब जैसे मान लो कि तुम्हारे लिए ये वाला क्वेश्चन है, सॉल्व। सपोज करो कि तुम्हारे एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है कि मान लो कि तुम्हारे पास, एक सेकंड ना, ये एक बंदा है, ये उधर जा रहा है टेन मीटर पर सेकंड से, और यहाँ पे एक बंदा है, और मान लो कि ये जो बंदा है ये इधर आ रहा है फिफ्टीन मीटर पर सेकंड से, और मान लो कि इनके बीच में जो दूरी है वो आपको दे रखी है 500 मीटर, ठीक है। तो क्वेश्चन ये है, देखो ये 10 मीटर पर सेकंड से 15 मीटर पर सेकंड से, क्वेश्चन ये है what should be the, मान लो ये ए है, मान लो ये बी है, तो what should be the Acceleration of A, मतलब ए का कितना एक्सेलरेशन हो so that it will meet B in five seconds. तो ए का कितना एक्सेलरेशन हो कि वो बी को पाँच सेकंड में ही मिल ले। कितने सेकंड में? पाँच सेकंड में। देखो अगर मान लो कि इन दोनों का एक्सेलरेशन नहीं होता, तो तुम्हें याद है परसों मैंने तुम्हें एक चीज सिखाई थी कि अगर एक बंदा इधर जा रहा है we one से, एक बंदा इधर आ रहा है we to से, और मान लो कि इनके बीच में डिस्टेंस है डी, तो ये कितनी देर के बाद मिलेंगे? तो वेलोसिटी होता है डिस्टेंस बाय टाइम, टाइम होता है डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी, तो ये आ जाएगा D upon V one plus V two. अगर तुम्हें याद हो तो मेरी लास्ट क्लास में मैंने तुम्हें फॉर्मूला लिखवाया था कि अगर दो चीजें एक दूसरे की तरफ आ रही है, मान लो उनके बीच में डिस्टेंस है डी और वो दोनों एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं, तो बताओ वो कितने टाइम में मिलेंगे? डी अपॉन we, तो D upon V one plus V two. तो तुम सब मान लो, तो तुम सब ये मानो कि दोनों का एक्सेलरेशन मान लो नहीं होता है, तो बताओ वो कितनी देर के बाद मिलेंगे, सोचो। तो D upon V one plus V two, तो डी कितना है पाँच सौ, और दस और पंद्रह कितना होता है पच्चीस, तो ये कितना आ जाएगा बीस सेकेंड। तो मान लो कि अगर इन दोनों में से किसी का भी एक्सेलरेशन नहीं होता तो इनको मिलने में कितना टाइम लगेगा? बीस सेकेंड लगेगा। लेकिन मेरा क्वेश्चन तो यह है कि what should be the acceleration of A so that it will meet B in five seconds. तो बताओ ए का कितना एक्सेलरेशन हो कि वो बी को पाँच सेकंड में मिल ले। देखो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, अब तुम सब ध्यान से सुनो। तो पहले तुम चेक करो कि पाँच सेकंड में आपका बी कितना पीछे आ जाएगा, बी पाँच सेकंड में कितना पीछे आ जाएगा। तो S is equal to U T plus half A T square. तो अपने को पता करना है कि अपना ये जो बंदा है ना बी, ये पाँच सेकंड में कितना पीछे आएगा। तो यू कितना है इसका पंद्रह, टाइम कितना है पाँच, और बी का तो एक्सेलरेशन है ही नहीं क्योंकि बी का एक्सेलरेशन तो जीरो है। अपने को तो पूछा है कि बताओ ए का कितना एक्सेलरेशन हो, तो फिफ्टीन फाइव कितना हो जाएगा सेवेंटी फाइव। तो मतलब ये कितना पीछे आया पचहत्तर मीटर। अब चेक करो कि पाँच सेकंड में ए कितना आगे आता है, तो फॉर्मूला पुट करो U T plus half A T square. तो इसका यू कितना है टेन, टाइम कितना है पाँच, प्लस हाफ, ए तो है ही नहीं, टाइम कितना है पाँच का स्क्वायर, तो ये कितना आ जाएगा टेन फाइव फिफ्टी प्लस आ जाएगा twenty five A by two. तो तुम सब ध्यान से देख के बताओ मुझे ए कितना आ जाए, आगे आ जाएगा fifty plus twenty five A by two, और बी कितना पीछे आ जाएगा पचहत्तर, तो दोनों मिला के कितना होना चाहिए fifty plus twenty five A by two plus seventy five, और दोनों मिल गए तो ये कितना होना चाहिए पाँच सौ। तो बस इक्वेशन को सॉल्व कर लो, आपको यहाँ से ए मिल जाएगा। इस तरीके से करते हैं इन क्वेश्चंस को। अब किसको इस क्वेश्चन में कहाँ डाउट है तो तुम मुझसे पूछ सकते हो यार, तुम अपने आप को अनम्यूट करो और मुझसे पूछ सकते हो कि सर यहाँ पे ये चीज समझ में नहीं आई। भव्याक्षी विश्वराज तुमने अभी ज्वाइन किया है, तो दो मिनट रुकना, अपन नेक्स्ट टॉपिक पे आ रहे हैं, है ना, तुम्हें वो समझ में आएगा, ये दो मिनट रुकना एक बार। इसमें कोई डाउट है तो अनम्यूट करो और पूछो।
कुछ नहीं होगा लिखने से, ये कोई थियोरेटिकल टॉपिक नहीं है। मैं तुम्हें क्वेश्चन करना सिखा रहा हूँ। तुम्हें कोई डाउट है तो तुम मुझसे पूछ सकते हो। ओके, तो तुम्हें कोई डाउट नहीं है। देखो ये क्वेश्चन मैंने कैसे किया, देखो मैं वापस समझाता हूँ। तो एक बंदा है जो उधर जा रहा है टेन मीटर पर सेकेंड से, बी एक बंदा है जो इधर आ रहा है फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड से, दोनों के बीच में कितनी दूरी है? 500 मीटर। तो क्वेश्चन ये है कि what should be the acceleration of A, A का क्या एक्सेलरेशन हो कि वो पाँच सेकंड के अंदर बी को मिल जाए। कितने? पाँच सेकंड के अंदर। मान लो ए और बी का कोई एक्सेलरेशन नहीं है, तो वो कितनी देर के बाद मिलेंगे? T equal to D upon V one plus V two, बीस सेकंड में। लेकिन मुझे तो पाँच सेकंड में मिलवाना है, तो मैंने क्या चेक किया, पाँच सेकंड में बी कितना चलेगा, पाँच सेकंड में ए कितना चलेगा, दोनों मिला के हो गया पाँच सौ, यहाँ से ए आ जाएगा। ठीक है, तो अगर तुम लोगों को कोई डाउट नहीं आ रहा है तो नेक्स्ट टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में, Basics of Vector algebra and vectors. Topic लिखो, basics of vector algebra and vectors. देखो अब तुम लोग ध्यान से बात सुनना मेरी, मतलब तुम्हारी कोई दोस्ती दो साल चले कि नहीं चले, लेकिन ये टॉपिक जो है ये तुम्हारा अगले दो साल तक चलने वाला है। इस टॉपिक के बिना तुम फिजिक्स में कुछ नहीं कर पाओगे। कुछ नहीं मतलब तुम कोई क्वेश्चन हिला भी नहीं पाओगे बिना कैलकुलस और बिना वेक्टर्स के, तुम कुछ नहीं कर सकते। तो सब अपनी आँखें थोड़ी बड़ी कर लो क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो अब तुम सब ध्यान से सुनो। तो वेक्टर्स है क्या? तो वेक्टर्स वो क्वांटिटी होती है जिनकी वैल्यू भी होती है। तो वेक्टर्स वो क्वांटिटी होती है जिनकी वैल्यू भी होती है और जिनकी डायरेक्शन भी होती है। तो इसलिए फिजिक्स में वेक्टर्स के साथ डील करने के लिए अपने को काफी मैथमेटिक्स की जरूरत पड़ती है। तो उन सब का बेसिक्स मैं तुम्हें आज सिखाऊँगा। तो सबसे पहले लिखो अपनी कॉपी में, ये होता है पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन, ये होता है पॉजिटिव वाई डायरेक्शन, ये पीछे की तरफ होता है नेगेटिव एक्स, ये होता है नेगेटिव वाई, बाहर की तरफ होता है पॉजिटिव जेड, अंदर की तरफ होता है नेगेटिव जेड। सबको ये चीज तो पता है कि इसमें किसी को डाउट है। ये आपका positive X, positive Y, negative X, negative Y. ये पॉजिटिव जेड बीच में नहीं है, पॉजिटिव जेड का है बाहर की तरफ, नेगेटिव जेड का है अंदर की तरफ। तो अब से तुम्हें याद रखना है कि एक्स को हम रिप्रेजेंट करेंगे आई कैप से, वाई को हम रिप्रेजेंट करेंगे जे कैप से, जेड को हम रिप्रेजेंट करेंगे के कैप से। तो पॉजिटिव एक्स का मतलब है plus I cap, negative X का मतलब है minus I cap, positive Y का मतलब है plus J cap, negative Y का मतलब है minus J cap, positive Z का मतलब है प्लस के कैप और नेगेटिव जेड का मतलब है माइनस के कैप। आया तुम्हें समझ में? एक बार डायग्राम बना लो अपनी कॉपी में।
एक बार डायग्राम सब बना लो अपनी कॉपी में। लिख लिया? तो देखो पॉजिटिव एक्स मतलब I cap, negative x minus I cap, positive y j cap, negative y minus j cap, positive z k cap, negative z minus k cap. तो याद रखना ये ईस्ट डायरेक्शन होती है, ये वेस्ट होती है, ये नॉर्थ होती है, ये साउथ होती है। तो ईस्ट का मतलब आई कैप, वेस्ट का मतलब माइनस आई कैप, नॉर्थ का मतलब जे कैप, साउथ का मतलब माइनस जे कैप। ठीक है, ये चारों लिख लो अपनी कॉपी में, क्योंकि आगे जाके हम यही टर्मिनोलॉजी यूज करेंगे। नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ लिख लो एक बार। ठीक है, जैसे मान लो कि मैं तुम्हें ये वाला क्वेश्चन पूछूँ, a particle moves 10 meter in east direction and then 20 meter in south direction. Write his motion in vector form. तो आपको उसके मोशन को वेक्टर फॉर्म में लिखना है। देखो कैसे लिखेंगे। A particle moves 10 meter in east direction. तो मैंने क्या सिखाया, ईस्ट मतलब आई कैप, तो आप लिखोगे टेन आई कैप तो इसका मतलब है कितना चला दस मीटर? किसमें चला ईस्ट में? Plus twenty metre in south direction तो प्लस ट्वेंटी अब साउथ का मतलब क्या होता है? माइनस जे कैप तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी माइनस जे कैप तो पार्टिकल का जो मोशन है, उसको अपन कैसे लिखेंगे? Ten i cap minus twenty j cap आया तुम्हें समझ में कि नहीं समझ में आया? कि कैसे लिखते हैं? कोई डाउट है इसमें तो पूछो यार। तो आपको बेसिकली क्या करना है, कितना वैल्यू है इनटू क्या डायरेक्शन है। प्लस वापस कितनी वैल्यू है, कितनी डायरेक्शन है। तो आपका वेक्टर में दो चीज़ें होती है, देखो ये तो हो गया वैल्यू ये हो गया डायरेक्शन लिख लो अपनी कॉपी ठीक है? जैसे ये वाला क्वेश्चन तुम लोग सॉल्व करो। ये राजू है। तो राजू पहले इधर गया, दस मीटर, फिर ऊपर गया, बीस मीटर, फिर पीछे आया, पाँच मीटर, वापस ऊपर गया, दस मीटर, वापस इधर आया, दस मीटर। तो आप मुझे बताओ कि इसका मोशन वेक्टर फॉर्म में आप कैसे लिखोगे? देखो, ये राजू है, पहले दस मीटर उधर गया, टेन आई लिख सकता हूँ, फिर ट्वेंटी ऊपर गया, लिख सकता हूँ, फिर पाँच पीछे गया, कोई डाउट तो नहीं है, फिर दस ऊपर गया, क्लियर हुआ, फिर दस आगे आया, हो गया, नहीं आया समझ में क्या आ गया, कैसे लिखा मैंने देखो, ये होता है आपका आई कैप, ये होता है जे कैप, ये माइनस आई कैप, ये माइनस जे कैप। तो दस आगे आया, देखो टेन आई कैप, क्योंकि आई कैप है, फिर बीस ऊपर गया, देखो ऊपर मतलब जे कैप, तो देखो बीस जे कैप, फिर पाँच पीछे गया, तो पीछे देखो माइनस आई, तो फाइव माइनस आई कैप, फिर दस ऊपर गया तो वापस टेन जे कैप, फिर देखो दस आगे आया, तो आगे आया मतलब आई कैप, तो टेन आई कैप। तो सॉल्व कर लो कितना आएगा, देखो ten i plus ten i twenty i, twenty में से पाँच गए तो आ गया फिफ्टीन आई कैप, और fifteen i cap plus thirty j cap हो गया, ये आ गया आपका आंसर। कोई डाउट है कि तुम्हें समझ में आया कि मैंने कैसे किया ये? ठीक है, कोई डाउट नहीं है तो ये वाला क्वेश्चन तुम लोग सॉल्व करो।
Salman moves 20 meter in west direction and then 10 meter in north direction. Motion in vector form will be, तो उसका मोशन वेक्टर फॉर्म में हम कैसे लिखेंगे? मैं आपको चार ऑप्शन दे रहा हूँ। Twenty i cap plus ten j cap, twenty i cap minus ten j cap, minus twenty i cap minus ten j cap, minus twenty i cap plus ten j cap. सोचो क्या होगा इसका answer? Twenty metre in west, फिर टेन मीटर इन नॉर्थ, तो मतलब क्या हो जाएगा? देखो ये हो जाएगा minus twenty i cap plus ten j cap, तो ये आ जाएगा। हाँ डी आर एस का आंसर। ठीक है, देखो यार अब मैंने क्वेश्चन तुम्हें क्यों कराया, क्योंकि ये तो मैं पहले ही पढ़ा चुका हूँ। तो कोई तुम्हें पूछे कि बताओ माइनस ट्वेंटी आई कैप देखो दिखने में ऐसा होता है और टेन जे कैप दिखने में ऐसा होता है, तो बताओ ये वाला वेक्टर दिखने में कैसा होगा? Minus twenty i cap plus ten j cap, तो ये वाला वेक्टर दिखने में कैसा होगा? देखो ये आपका इनिशियल पॉइंट है, ये आपका फाइनल पॉइंट है, तो ये, ये आपका कौन सा वेक्टर है? Minus twenty i cap plus ten j cap. आया तुम्हें समझ में कि नहीं समझ में आया? तो अगला क्वेश्चन यही है, लिखो अपनी कॉपी में, how to represent vector. तो वेक्टर्स को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं? जैसे मान लो मैं तुम्हें बोलूं कि two i cap plus ten j cap, बताओ दिखने में कैसा होगा? टू आई कैप मतलब पहले बंदा दो मीटर आगे आया, प्लस टेन जे कैप मतलब बंदा दस मीटर ऊपर गया, तो आपका वेक्टर दिखने में कैसा होगा? देखो ऐसा होगा। आया समझ में कि नहीं समझ में आया? ये मैं तुम्हें पूछता कि बताओ ये कैसा होगा? Minus two i cap minus five j cap. तो देखो इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, क्या से देखना। माइनस टू आई कैप मतलब दो पीछे गया, माइनस फाइव मतलब पाँच नीचे गया। तो अब आपका वेक्टर दिखने में कैसा होगा, ध्यान से देखना। आया समझ में कि नहीं समझ में आया? लिख लो रिप्रेजेंटेशन ऑफ वेक्टर्स, तुमने खुद ही सीख लिया टॉपिक है ना, रिप्रेजेंटेशन ऑफ वेक्टर्स लिख लो, दोनों एग्जांपल लिख लो अपनी कॉपी में।
ठीक है? तो जैसे मान लो कि तुम मुझे ये बताओ minus seven i cap plus ten j cap दिखने में कैसा होगा? सोचा कैसा होगा? Minus seven i cap plus ten j cap. कैसा होगा? लगाओ दिमाग सब। लगा लगाओ गौर भाई, क्या होगा इसका आंसर? सोचो सब। श्रेय, क्या होगा इसका answer? Yashi minus seven i cap मतलब सात पीछे गया प्लस टेन जे कैप मतलब दस ऊपर गया। चेक करो। कहाँ गलती करो तुम लोग? डाउट है कि तुम्हें समझ में आ गया कैसे किया मैंने ये? कैसे बच्चे हो तुम, बताना ही नहीं हो। ये ट्राई करो। Three i cap minus three j cap बताओ दिखने में कैसा होगा। और सबको आंसर करना है इसका यार। क्योंकि बार बार मैं तुम्हें वेक्टर का रिप्रेजेंट थोड़ी बताऊँगा। बताओ मुझे क्या होगा इसका आंसर। दो ऑप्शन और दे रहा हूँ मैं। चेक करो। दिखने में कैसा होगा ये। करो करो, जल्दी करो यार।
क्या होगा सोचो? थ्री आई कैप तीन आ गया, फिर टी नीचे गया। अच्छा आया सबको समझ में? कहीं समझ में आया? नेक्स्ट लिखो अपनी कप में। How to find magnitude of vector तो किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैसे पता करता है? तो एक चीज़ तुम लिखना, क्योंकि मैंने देखा है ग्यारहवीं बारहवीं पूरी खत्म हो जाती है, पर इस वर्ड का मतलब नहीं पता होता है। तो मैग्नीट्यूड का मतलब होता है लेंथ। क्या मतलब होता है? लेंथ। तो देखो, अगर मैं तुम्हें पूछूँ कि बताओ ten i cap plus ten j cap vector दिखने में कैसा होगा? क्या पूछूँ मैं तुम्हें? Ten i cap plus ten j cap vector दिखने में कैसा होगा? तो टेन आई कैप मतलब दस आगे आया, टेन जे कैप मतलब दस ऊपर गया। ठीक हुआ? तो आप मुझे बताओ आपका वेक्टर दिखने में कैसा होगा? ऐसा ही होगा। तो आप मुझे बताओ इस वेक्टर की लेंथ कितनी है? ध्यान से देखो, ये आपका हाइपो है, ऐसे ही होता है देखो राइट एंगल ट्रायंगल में, हाइपो होता है, परपेंडिकुलर होता है, बेस होता है। तो आप मुझे बताओ वेक्टर की लेंथ कितनी होगी? Ten square plus ten square होगी कि नहीं होगी? क्योंकि ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है और ये हाइपो है। हाइपो क्या होता है? हाइपो होता है root of P square plus B square, होता है कि नहीं होता है? तो root of ten square plus ten square है ना। तो देखो, कोई भी पूछे कि बताओ वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना है, मतलब आपको बताना है वेक्टर की लेंथ कितनी है। तो मैं तुम्हें उसका फॉर्मूला लिखवा रहा हूं। तो अगर मान लो आपके पास कोई वेक्टर है A, A i cap plus B j cap plus C k cap, तो आपको इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड बताना है। तो क्या होगा देखो मैग्नीट्यूड, रूट ऑफ आई के साथ क्या है ए, तो ए का स्क्वायर, जे के साथ क्या है बी, तो बी का स्क्वायर, के के साथ क्या है सी, तो सी का स्क्वायर, खत्म।
यहाँ बीच में तुम कभी भी माइनस नहीं लगाओगे। तो जैसे मान लो कि तुम्हें कोई एग्ज़ाम में पूछे कि आपके पास एक वेक्टर है i cap plus two j cap minus three k cap तो बताओ इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना है? तो रूट ऑफ़ देखो, खाली आई कैप है मतलब उसके साथ वन है तो वन का स्क्वायर जे के साथ टू है तो टू का स्क्वायर के के साथ माइनस थ्री है तो माइनस थ्री का स्क्वायर तो कितना हो जाएगा ये? One plus four plus nine तो नौ चार तेरह और एक चौदह तो ये कितना हो जाएगा रूट फोर्टीन ऐसे निकालते हैं। आया तुम्हें समझ में कि नहीं समझ में आया? लिख लो अपनी कॉपी में।
सर इसके पहले आपने पोजीशन वेक्टर कराया था।
नहीं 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 नहीं। खाली मैं Basics of Vector पढ़ा रहा हूँ। वेक्टर क्या होता है? पोजीशन वेक्टर पे आप आऊँगा मैं।
हाँ सर।
ठीक है? तो देखो, अगर आपके पास कोई भी वेक्टर है A i cap plus B j cap plus C k cap तो किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हैं? देखो रूट ऑफ़ आई के साथ जो इसका स्क्वायर प्लस जे के साथ जो इसका स्क्वायर प्लस के के साथ जो इसका स्क्वायर ठीक है? जैसे मान लो कि तुम्हारे एग्ज़ाम में ऐसा क्वेश्चन आता है। If A equal to two i cap plus two j cap minus two k cap तो आपको बताना है कि इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना है। तो रूट आठ, रूट छ रूट बारह, रूट चार। तो क्या होगा सर? रूट ऑफ़ आई के साथ जो इसका स्क्वायर प्लस जे के साथ जो इसका स्क्वायर प्लस के के साथ जो इसका स्क्वायर। ठीक है? नेक्स्ट टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में।
Unit vector. तो पहले ये होता क्या, लिखो अपनी कप में, a vector whose magnitude is 1 is called as unit vector. It is only used to represent direction. तो ऐसा वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड 1 होता है उसको हम बोलते हैं unit vector. A vector whose magnitude is 1 is called as unit vector. It is only used to represent direction. और इसका क्या काम होता है? ये खाली क्या काम आता है? ये खाली डायरेक्शन बताने के काम आता है। क्या काम आता है? It is only used to represent direction. ठीक है, तो किसी भी वेक्टर का यूनिट वेक्टर कैसे निकालते हैं? जैसे देखो ये आपके सब यूनिट वेक्टर्स हैं, ये वाले I cap, J cap, K cap, ये सब यूनिट वेक्टर है। लेकिन आप किसी भी वेक्टर का यूनिट वेक्टर बना सकते हो। कैसे बनाते हो देखो, vector divided by magnitude of vector. जैसे मान लो कि तुम्हारे एग्जाम में क्वेश्चन आता है, find unit vector of I cap plus J cap plus K cap. देखो कैसे पता करेंगे। तो ये, ये सिंपल ये कैप लगी है ना, मतलब ये क्या है यूनिट वेक्टर। और याद रखना है यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना होता है, 1 होता है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये कि यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना होता है, 1। तो कैसे निकालोगे देखो, तो किसी भी वेक्टर का यूनिट वेक्टर कैसे निकालते हैं, vector divided by magnitude of vector. तो वेक्टर क्या है, I cap plus J cap plus K cap, और डिवाइड करना है उसके मैग्नीट्यूड से। तो मैग्नीट्यूड क्या होता है देखो, आई के साथ है 1 तो 1 का स्क्वायर, जे के साथ है 1 तो 1 का स्क्वायर, के के साथ है 1 तो 1 का स्क्वायर। तो कितना हो गया I cap plus J cap plus K cap, और नीचे आ जाएगा रूट थ्री। ये आ गया आपका यूनिट वेक्टर। तो किसी भी वेक्टर का यूनिट वेक्टर कैसे निकालते हैं, vector divided by magnitude of vector. तो वेक्टर क्या है, I cap plus J cap plus K cap, और मैग्नीट्यूड कितना है देखो ये रहा। तो ये आपका आ गया यूनिट वेक्टर। आया समझ में कैसे निकालते कि नहीं समझ में आया? तो कैसे करना है देखो, किसी भी वेक्टर का अगर आपको यूनिट वेक्टर निकालना है तो vector divided by magnitude of vector.
जैसे मान लो कि ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करो। Find unit vector of two j cap plus three k cap. चार ऑप्शन है आपके पास। Two j cap plus three k cap by five, two j cap plus three k cap upon root five, two j cap plus three k cap upon root thirteen, two j cap plus three k cap upon thirteen. क्या होगा सर इसका आंसर? तो क्या होता है unit vector? Vector divided by magnitude of vector. तो two j cap plus three k cap upon root of, देखो जे के साथ क्या है टू का स्क्वायर, के के साथ क्या है थ्री का स्क्वायर, आई तो है ही नहीं, तो आपका क्या आ गया two j cap plus three k cap upon आ जाएगा रूट थर्टीन। सॉरी सी इसका आंसर आया समझ में? तो देखो अब तुम्हें क्या करना है, देखो एक तुम्हें इक्वेशंस ऑफ मोशन की प्रैक्टिस करनी है। अब तुम सब एक चीज ध्यान से सुनना, खाली इक्वेशंस ऑफ मोशन तुम्हारे इलेवेंथ में ही काम नहीं आएँगे, तुम्हारे ट्वेल्थ में भी काम आएँगे। तो इसलिए अपने को इसकी प्रैक्टिस करनी है ताकि इसका फायदा अपने को आगे भी हो सके, और वेक्टर्स की भी तुम्हें प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। और कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हो यार। आज तो बहुत कुछ पढ़ा दिया मैंने, बीस एक स्लाइड हो गई आज तुम्हारी पूरी, तो और कोई डाउट है तो मुझसे पूछ सकते हो यार।